नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel info academy पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। यह नया नोटिफिकेशन जो भर्ती का है ये A S I A T I C society Kolkata के द्वारा जारी किया गया है और यह सोसाइटी संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के अधीन आने वाली एक सोसाइटी है और यह सेंट्रल गवर्नमेंट केंद्रीय सरकार के अधीन आने वाली एक सोसाइटी है जो कि कोलकाता में स्थित है। इसके तहत बहुत सारी वैकेंसीज का एक विज्ञापन जारी किया गया है। इन सभी भर्तियों के लिए आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी पड़ेगी। ऑफलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए भारत के किसी भी राज्य के जो कैंडिडेट हैं, उम्मीदवार हैं, वो इन भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यह भर्ती का नया नोटिफिकेशन 8 अक्टूबर 2021 को पब्लिश हुआ था। रेफरेंस नंबर भी इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है T A S K by two zero two one by two zero zero one है। इस प्रकार से जो भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया है वो आपकी वीडियो स्क्रीन पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा और इसमें कौन-कौन सी वैकेंसी है, क्या-क्या एज लिमिट है, वो आगे आप जानेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें ताकि आपको हर छोटी बड़ी भर्ती की अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। चलिए सबसे पहला पद देखते हैं कौन सा विज्ञापित किया गया है। Assistant Librarian के कुल दो पद हैं, जिसमें जनरल श्रेणी के लिए एक है, ओबीसी श्रेणी के लिए एक है और लेवल सेवन की ये वैकेंसी है। 18 से 32 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। और Assistant Librarian के लिए जो ज़रूरी योग्यता है, मास्टर डिग्री किसी भी डिसिप्लिन में और bachelor degree in library science या इंफॉर्मेशन साइंस में, डॉक्यूमेंटेशन में या इसके इक्विवेलेंट कोई प्रोफेशनल डिग्री आपने कर रखी होगी तभी आप <clears throat> Assistant Librarian के पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे देख लेते हैं, दूसरा पद है LDC का, Lower Division Clerk। ये ग्रुप सी की वैकेंसी है, कुल पद है नौ। इन नौ पदों में से जनरल श्रेणी के लिए सात हैं, एससी के लिए एक है, ओबीसी के लिए एक वैकेंसी है, लेवल टू की वैकेंसी है। 18 से 27 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। और जिन कैंडिडेट ने सर्टिफिकेट्स कर रख, स्कूल फाइनल कर लिया है, यानी कि ट्वेल्थ कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास कर रखी है और नॉलेज ऑफ टाइपिंग है और knowledge of computer operation desirable है, ये सारी क्वालिफिकेशन यदि आपके पास हैं तो आप LDC के लिए <clears throat> अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए केवल एक ही माध्यम है, ऑफलाइन एप्लीकेशन सबमिट करना। इसके बाद है Binder और Mender की एक पोस्ट है जो कि जनरल श्रेणी के लिए आरक्षित है, पे लेवल टू की वैकेंसी है। 18 से 27 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। और कक्षा आठवीं आपने पास कर रखी होनी चाहिए और कम से कम आपका पाँच वर्ष का practical experience in binding in commercial organisation या गवर्नमेंट प्रेस में आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, कम से कम प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पाँच वर्ष का, और आठवीं कक्षा आपने पास कर रखी होनी चाहिए Binder का, जैसे बुक बाइंडिंग करना, इस प्रकार की कार्य रहता है Binder का। आगे Junior Assistant के कुल पाँच पद हैं और पाँच पदों में से चार जनरल श्रेणी के लिए, एक एससी श्रेणी के लिए आरक्षित रखा गया है। लेवल वन की वैकेंसी है, अठारह से बत्तीस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। और class eight standard of a senior secondary school with experience आपकी क्वालिफिकेशन रखी गई है, यानी कि आठवीं कक्षा वाले भी Junior Attendant के लिए या दसवीं कक्षा वाले भी Junior Attendant के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लेते हैं आपको इस Application Form <clears throat> कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। एप्लीकेशन को फार्म, जो Application Form है इस भर्ती के लिए, वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और आप ट्रस्ट या सोसाइटी की इसकी वेबसाइट पर W W W dot A S I A T C I C S O C I E T Y Kolkata dot O R G पर जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इस भर्ती के लिए जो आपने अपना ऑफलाइन Application Form सबमिट करना है वो इस एडवर्टाइजमेंट के देखो पॉइंट नंबर दो पर दर्शाया गया है। आपने जिस पते पर भेजना है, to the general secretary the A S I A T I C society, एक Park Street, Kolkata सात जीरो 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 एक छः के पते पर आपने स्पीड पोस्ट या कोरियर के माध्यम से ही आपने भेजना है। साधारण डाक से यहाँ इंस्ट्रक्शन दी गई है कि केवल स्पीड पोस्ट और कोरियर के माध्यम से ही आप अपना जो Application Form है वो भेज पाएंगे। और जिस लिफाफे के अंदर डालकर आपने अपना ऑफलाइन Application Form भेजना है उस लिफाफे के ऊपर आप application for the post of against vacancy notice number T A S K दो हज़ार इक्कीस बाई एक डेटेड आठ दस दो हज़ार इक्कीस ये लिखकर और उसके नीचे to the general secretary the A S T A S I A T I C society, एक Park Street, Kolkata सात जीरो जीरो एक छः के पते पर आपने स्पीड पोस्ट या कोरियर के माध्यम से भेज देना है। और इस भर्ती की जो अंतिम तारीख है वो 30 November 2021 है। आपको केवल और केवल 30 November 2021 से पहले पहले आपने अपना Application Form जो है वो सबमिट कर देना है, भेज देना है। और इसके बाद देख लेते हैं इस भर्ती के लिए आपको जो ऊपरी आयु सीमा है वो भारत सरकार के जो नियम है उसके मुताबिक S C, S T, O B C और हैंडीकैप्ड एक्स सर्विसमैन को ऊपरी आयु सीमा में भी छूट मिलेगी। आगे देख लेते हैं इस भर्ती के लिए आपने ऑफलाइन Application Form को आप किस प्रकार से भर पाएंगे। आपकी वीडियो स्क्रीन पर आपको एक फार्म दिखाई पड़ रहा है, इसमें सबसे ऊपर लिखा है reference T A S K two zero two one. इस Application Form जो ये फार्म है इस प्रकार से आपको फार्म आपको मिलेगा। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस फार्म को आप प्रिंट आउट ले लें और यदि आप सभी पदों के लिए एलिजिबल हैं और सभी पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सभी पदों के लिए आपको अलग-अलग ऑफलाइन Application Form भरना होगा।
सबसे पहला पॉइंट है इस फार्म का कि आपने एक फ़ोटो, जो पासपोर्ट आकार की साइज़ की एक फ़ोटो है, वो अटैच सेल्फ अटेस्टेड करके आपने इस बॉक्स के ऊपर पेस्ट कर देनी है। और name of the post applied for में Assistant Librarian, LDC, जो भी जिस भी पद के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो पद का नाम आप यहाँ लिख देंगे। नेम ऑफ द कैंडिडेट में आपने ब्लॉक लेटर्स में यानी कि कैपिटल लेटर्स में अपना नाम लिखना है। पॉइंट नंबर तीन पर फादर या हस्बैंड का नाम, वो भी आप कैपिटल लेटर्स में ही लिख दें तो बेहतर रहेगा। पॉइंट नंबर चार पर नेशनैलिटी में आप इंडियन लिखें। पॉइंट नंबर पाँच में जो भी आप आवेदक हैं आप अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखें। पॉइंट नंबर छः में आपने बताना है कि आप O B C, S C, S T, general, physically handicapped या एक्स सर्विसमैन किस श्रेणी से संबंध रखते हैं, वो आप यहाँ पॉइंट नंबर छः पर मेंशन करेंगे। पॉइंट नंबर सात पर आपने सेक्स में मेल या फीमेल में से बताना है। पॉइंट नंबर आठ के ऊपर आपने address for communication with pin code के साथ आपने पूरा एड्रेस लिख देना है। इसमें आपने अपना हाउस नंबर, विलेज का नाम, पोस्ट ऑफिस, तहसील, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट, पिन कोड जरूर आप लिखें। फ़ोन नंबर में आप अपना फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर आप मेंशन कर देंगे। पॉइंट नंबर नौ ए में अपना ईमेल एड्रेस ज़रूर लिखें। पॉइंट नंबर दस में आपने अपना आधार नंबर आपने लिखना है, यह आपके लिए ऑप्शनल है, आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, यदि नहीं लिखना चाहते तो ना भी लिखें। तो ये ऑप्शनल दिया गया है, मैंडेटरी नहीं है। आधार नंबर फिर भी आप एहतियातन लिख दें, बारह डिजिट का जो आधार नंबर है आपका वो ज़रूर लिखें। पॉइंट नंबर ग्यारह पर आपने एकेडमिक क्वालिफिकेशन का विवरण देना है। आपने शुरू दसवीं कक्षा से शुरू करना है कि आपने किस एग्जामिनेशन को पास किया, दसवीं किस साल में किया, किस बोर्ड यूनिवर्सिटी से किया और कितनी आपकी डिवीज़न है, फर्स्ट क्लास है, सेकेंड या थर्ड क्लास है, जो भी है वो आपने विवरण देना है। पॉइंट नंबर बारह पर आपने प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, या जैसे आपने कोई आईटीआई कर रखी है या आपके पास कोई कंप्यूटर का डिप्लोमा है, टाइपिंग का है, शॉर्ट हैंड का इत्यादि इत्यादि आपने मेंशन कर देना है। पॉइंट नंबर तेरह पर आपने अपना एक्सपीरियंस बताना है, जो भी आपका एक्सपीरियंस है, आपने किस एम्प्लॉयर के पास काम किया और किस पोस्ट पर काम किया, किस पे स्केल में आपने काम किया है। पॉइंट नंबर चौदह पर कोई एनी अदर इन्फॉर्मेशन है जो उपरोक्त तेरह पदों के अलावा कोई इन्फॉर्मेशन है वो आपने पॉइंट नंबर चौदह पर मेंशन कर देनी है। पॉइंट नंबर पंद्रह पर एक डिक्लेरेशन है, इस डिक्लेरेशन को आप एक बार थॉरली पढ़ लें, उसके नीचे प्लेस और डेट डालें और सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट के ऊपर आपने सिग्नेचर कर देने हैं। इसके बाद आप देख लेते हैं कि इस भर्ती के लिए आपने डॉक्यूमेंट्स किस प्रकार से लगाने हैं। डॉक्यूमेंट एक फ़ोटो आपने Application Form के ऊपर पेस्ट करनी है और certified certificate in support of date of birth आपने लगाना है, ये भी अटेस्टेड कर दें आप, सेल्फ अटेस्टेड। यदि आपके पास डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट नहीं है तो दसवीं कक्षा का आप डेट ऑफ बर्थ की सपोर्ट में लगा सकते हैं। यदि आप किसी कैटेगरी से संबंध रखते हैं, जैसे कास्ट कोई आपकी S C, B C, O B C, S T है, हैंडीकैप्ड है या एक्स सर्विसमैन है, उसका भी आप सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी जरूर लगाएं। और जितने भी आपके ऑल एग्जामिनेशन मैट्रिकुलेशन से लेकर जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है सभी के दस्तावेज आपने सेल्फ अटेस्टेड लगाने हैं। और प्रोफेशनल यदि आपके पास क्वालिफिकेशन है उसका भी लगाएं, आधार का लगाएं और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इत्यादि का भी आप अपना लगा दें।
इस प्रकार आप ये Application Form को कंप्लीट करके और अब जो भेजने का पता है वो इस एडवर्टाइजमेंट के इंस्ट्रक्शंस के पॉइंट नंबर दो में आपको दर्शाया गया है। To the general secretary the A S I A T I C society, एक Park Street, Kolkata सात ज़ीरो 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 एक छः के पते पर आपने स्पीड पोस्ट या कोरियर के माध्यम से अपना Application Form भेजना है। इस Application Form को आप सोसाइटी की वेबसाइट से या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक आप चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहें। धन्यवाद।